नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमाई चैनल में मेरा नामेरी सी और आज की इस वीडियो में हम बात करने बाले हैं कि अगर आप बिहार से हैं और बिहार रासन कार्ड में अगर आपका रासन कार्ड बना हुआ है और उसमें आप किसी भी परकार का सुध करवाना चाते हैं यानि सुधी करवाना चाते हैं किसी भी परकार का तुटी रह गया हो किसी का नाम गलत हो गया है या फिर किसी का नाम नहीं जुटा हुआ है गलती से मिस्टेक से छुट गया या फिर कोई नए member हमारे family में जूटे हैं तो उनका नाम जुरबाना है या किसी का नाम हटबाना है तो उन सारे चीज़ों पर हम बात करेंगे और किस तरह से आप वो कर पाएंगे क्योंकि ये सब online नहीं होता है सब offline होता है क्योंकि बिहार में किसी भी परकार का रासन कार्ड का जो form होता है वो online फिल नहीं होता है किसी भी परकार का तो आप online में मत पढ़िएगा आप को मैं जो step बता रहा हूँ आप सीधे offline के साथ ही ये process किजिएगा मैंने एक वीडियो सुबा में डाला था यानि कल एक वीडियो डाला था जो कि अगर आप नए रासन कार्ड बनाना चाहते हैं तो आप उसके लिए form किस तरह से apply कर पाएंगे उसके लिए मैंने एक वीडियो बनाया था तो अगर आपको उन्हें वो वीडियो नहीं देखा है आप किसी family member का नाम किस तरह से इसमें जुर्बा पाएंगे तो जिस तरह से आप देख पाड़े होगे कि मैं अभी EPDS की website पर आया हुए है यानि कि जो official website होती है हमारे रासन की रासन बितरन की जो official website होती है उसमें तो इसमें आप उनको मैं उसी वीडियो में बता दिया था कि यहां पर सब कुछ लिखा हुआ है कि उसका चालू हो चुका है क्योंकि यह दो चार पाँची साल में साइद एक ही बार रासन कार बनने के लिए या सुधार करवाने के लिए चालू होता है तो मैं आपको यह अपडेट दे रहा हूँ कि आप उसे जाके करवा लिए तो यहां पर आप नीचे जब आईएगा तो यहां पर आपको प्रता को और ख पर किलिक करना है यानि के और के एच पर फॉर्म को खोलना है खोलने के बाद आपको कुछी इस तरह का दिखाई यानि कि आपको खो नंबर की जो फॉर्म होती है उसे खोलना है आप यहां पर देख पाड़े होंगे कि लोग सेवा के अधिकार अधिनियम के अंतरगत बिदमान राशन कार्ड में उपांत्रन अथवा बिदमान राशन कार्ड में प्रयाप्तन यानि सलेंडर रद करवने क के लिए आप दे सकते हैं यानि कि अगर आपके किसी प्रकार का कोई त्रूटी रह गया तो उसे आप चेंज करवा सकते हैं साथ ही अगर आपको अगर यह राशन कार्ड बंद करवाना हो किसी भी प्रकार से आपको प्रॉब्लम हो रही है और इस राशन कार्ड को रद करव करने के समय तो दोस्तों उससे पहले अगर आपने हमाई चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमाई चनल को सब्सक्राइब किजिए लाइक किजिए इस वीडियो को जितना हो सके share किजे ताकि और भी लोगों को ये जानकारी मिल सके और और भी लोग इससे लाब उठा सके तो चलिए शुरू करते हैं अपना वीडियो सबसे पहले आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा कि आबेदक का नाम और यहाँ पर परिवारिक फोटो यानि कि यहाँ पर जितने सभी का एक फोटो लगेगा उसके बाद आपको यहाँ पर जैसे-जैसे मैं आपको पताइती जा रहा हूं वह इसे-वह इसे आपको फिल करना है तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले आपको आबेदक का नाम देना है तो आबेदक का नाम आपको वही देना है जो का अधार नंबर उनका मोबाइल नंबर उसके बाद आबेदक का पिता का नाम तो उनका आप पिता का नाम दे देना है जो भी पहले थे उसके बाद उनका आवास की पता उसके बाद राशनकार संख्या जो राशनकार पहले इसू हो चुका है उसका जो राशनकार नंबर हो आप यहां पर आपको पूछा जाएगा कि आप इसमें क्यों चेंज करवाना चाहते हैं, क्या चेंज करवाना तो निवास में पड़े बर्तन, जन्मिया मिर्ट्यू, कार्ड में विव्रन, ब्योणा में असुद्धी, तो आप यहां किसी पर भी कुछ भी यहां पर लिख सकत में नाम में सुद्धी है उसके कारण से, और उसके बाद अगर अन्य कारण हो, तो अन्य कारण में भी आपको पूरा ब्रीफ करना होगा, पूरा आपको बताना होगा कि क्यों आप कर रहे हैं, उसके बाद यहां पर होगा कि आपको चेंज करने के लिए जिनका नाम बाना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर लिखना होगा जन्म या मिर्टियू बाला तो जन्म में आपको दे देना है यहाँ पर कि इस बेक्ति का जन्म होगा है या यह जो मेरा नाम है यह मेरा इस बेक्ति का हमारे में फैमली में जन्म होगा है या अगर आपको किसी बड़े य मैं यह आवेदन कर रहा हूँ, उसके बाद जो पहला में होगा, यहाँ पर आपको उनका नाम देना होगा, जिनका नाम आप जुरबाना चाहते हैं, उनके पिता का नाम, उनका लिंग, उनका उव्म्र तथा बैभावी की स्थिति, या नि मैं रेड रहुगो, उसके बाद उ उसके बाद आप जब नीचे आते हैं तो आपको यहाँ पे दिखाई देगा अधार नंबर, यहाँ पे आपको उनका अधार नंबर, मोबाइल नंबर, साथ ही अगर वो कौन सा जॉब कर रहे हैं, या मतलब कोई खुद का बिजनस कर रहे हैं, या वो सरकारी नोकृणी हैं, तो वो भी आपको यहाँ पर डालना होगा, उसके बाद आमदनी का स्रोत, आमदनी का स्रोत क्या है, तो यहाँ पर आप किरसी डाल सकते हैं, या फिर कुछ भी डाल सकते हैं, जो उनका आमदनी का स्रोत, मासिक आए, मासिक आए, आप हमेशा ध्यान में रखिएगा कि उनका भ यहां पे आप 10 जर से कम ही दिखाएंगे और अगर 10 जर से उपड़ है तो आप apply नहीं कि ग दिये उसके बाद यहां पे नीच्छी आप दीचेगा कि विधमान रासन कार के लिए पर आप तो रद करने के कारण रद करने का कारण यहां पे मतलब यानि चेंज जो करवा रहे हैं उसके लिए या रद करने के लिए जो आप दिये हैं उसके लिए कारण क्या है तो यहां पे जो है यहां पे परिवर्तन का कारण आप बढ़िया से देख लिए सभी चीजों में आपको नहीं भर देना है मैंन घिब्रण देना होगा कि वो कौन सा नोक्री है और किस पद पद पे है और कितनी उसकी मासिक आया है, उसके बाद यह गरामीन के लिए था जो उपर में मैंने बता, यह खौज जो है था वह घरामीन के lieरे और यहां पे आपको दिनांक डालना होगा यानि डेट जिस देट को आप अपलाई करें उसके बाद अस्थान डालना होगा कहां मलब आपको अपने जिले का नाम डालिएगा उसके बाद यहां पे जो आबेदक हैं जो पहले से जिनका रासम कार्ड था उनका नाम डालना है तो थ देना है घोसना पत्र में यहां तक लिएगा उसके यहां तक जो मैं दीखा रहा हूं करसर जो मेरा चल रहा है यहां ही तक आप लिखिएगा और यहां पे आपको साइन करके यह उठा लगा के दे देना है यह जो नीचे बाला है इसे आपको छोड़ देना उसके बाद आपको एक हापे डिपिट बन बाना होगा आपको कोट में जाना होगा और एक हापे डिपिट बन बाना होगा कि मैं जो मेरे फैमली में ये मेंबर आया है ये जुरा है या जनमा है जो भी है वो हमारे फैमली का मेंबर है और मैं इसका नाम रासनकार में जुरुबाना चाहता हूँ, तो आप अगर सीधे एक वकील के पास जाएगा, उनको बोलिएगा कि सर्व मेरा जो रासनकार है, उसमें कुछ असुद्धी है, या फिर कुछ किसी का नाम जुरुबाना है, तो उसके लिए मुझे एक आफेडिफिट चाहिए, तो उनको आफेडिफिट जब आप बोल दिजेगा, तो वो टाइप राइटर से टाइप करवा के आपको आपको जाना है ब्लोक, ब्लोक में जो आटी पीस काउंटर होता है, वहीं अगल बगल आप देखेंगे जहां पर आए जाती परमान पत्र के लिए अपलाई करते हैं, वहीं अगल बगल आप देखेंगे कि कहीं पर रासन कार्ड के लिए भी एक काउंटर होगा, तो मुझेता जो क 31 दिन के अंदर आपको पता चल जाता है कि आपका reject हुआ या अप्रूब हुआ है और आपके gram के जो भी मुखियां होते हैं उनके तुरू ये बित्रित किया जाता है आपके घर तक पहुंचाया जाएगा और आपको सुचना दिया जाएगा कि आपका जो है रासन कार आ चुक लाइक कीजिए इस वीडियो को और जितना होस्के सेर कीजिए I hope यह वीडियो आपको बहुत ही पसंद आया होगा क्योंकि मैंने इसमें सारे चीजों के बारे में बात कियों अगर आपका कोई कमेंट हो कोई भी डाउट हो तो आप नीचे कमेंट में जरूर लिखेगा मैं आपके उस डाउट को जरूर के लिए करूंगा तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद